Hello students, हम pooja miss from augustus education और आज हम देखने वाले हैं englishkumarbharti के यूनिट 4 का 4.5 chapter the old man and the sea book review. तो बच्चों, आज हम एक book review के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये बुक एक old man यानी कि एक बूढ़े आदमी और समुद्र में की गई उसकी जर्नी पर आधारित है और हम इसके रिव्यू के बारे में बात करने वाले हैं। अब बच्चों, रिव्यू का मतलब क्या होता है वो पहले देख लेते हैं। रिव्यू का मतलब होता है किसी भी चीज़ को देखकर या पढ़कर उस पर अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर मूवी है तो ऑडियंस मूवी को देखकर अपना ओपिनियन बताती है और रेटिंग देती है। 5 में से 3 स्टार, 5 में से 1 स्टार, जिसे देखकर दूसरी ऑडियंस को ये पता चल जाता है कि ये जो मूवी की स्टोरी है वो वॉचिंग वर्थ करती भी है या नहीं। पर हम यहाँ पर एक बुक के रिव्यू की बात कर रहे हैं, the old man and the sea book की। ऑडियंस का इस बुक को पढ़कर क्या रिएक्शन था, क्या ये बुक रीडिंग वर्थ करती है? तो आंसर है ऑफ कोर्स ये रीडिंग वर्थ करती है। इस बुक को अमेरिकन राइटर अर्नेस्ट हेमिंगवे ने 1952 में पब्लिश किया था और इसकी स्टोरी इतनी कमाल की है कि इसकी कहानी ने कईयों के दिल जीते और इसे सबसे शानदार प्राइज पुलित्जर प्राइज तक दिया गया है। लेसन के स्टार्टिंग में ही बुक के कवर को बताया गया है जिस पर लिखा है कि old man and the sea book Pulitzer prize की विनर है और ये एक फिक्शन स्टोरी है। फिक्शन मतलब मनगढ़ंत, जिसे हम इमेजिनरी भी कहते हैं, और सबसे लास्ट में राइटर का नाम भी दिया गया है अर्नेस्ट हेमिंगवे। तो चलो अब बढ़ते हैं स्टोरी के ओर। तो जनरली ये स्टोरी है एक ओल्ड और एक्सपीरियंस्ड क्यूबान फिशरमैन की। क्यूबान मतलब क्यूबा कंट्री के रहने वाले, जो कि एक आइलैंड कंट्री है। तो कहानी के स्टार्टिंग में हमें कहानी के मेन कैरेक्टर के बारे में बताया गया है जिनका नाम सैंटियागो था, पर लेसन में नाम मेंशन नहीं किया गया है। तो ये जो old man थे उनके पास क्यूबा की सिटीजनशिप थी और वो काफ़ी एक्सपीरियंस फिशरमैन थे। एक्सपीरियंस इसीलिए क्योंकि वो अपने जवानी के दिनों से मछलियाँ पकड़ते आ रहे थे, पर अपने हाल ही में चलते बैड लक की वजह से वो पिछले 84 डेज से एक भी मछली पकड़ नहीं पाए थे, यानी कि लगभग 3 महीने से वो खाली हाथ लौट रहे थे। और ये एक फिशरमैन के लिए बहुत ही बड़ी बात होती है। कहानी का सेकंड मेन कैरेक्टर है मैनोलिन, जो कि एक टीनेज यंग बॉय था। वो old man का एक अच्छा फ्रेंड था और एक ऐसा पर्सन था जो पूरी ईमानदारी के साथ old man के हाथों के नीचे काम करता था। एक तरह से मैनोलिन old man के साथ काम करके फिशिंग ट्रेड सीख रहा था, पर old man के बूढ़े हो जाने की वजह से और उसके बैड लक की वजह से मैनोलिन के पेरेंट्स उसे फोर्स कर रहे थे कि वो old man के यहाँ से काम छोड़ दे और कहीं और किसी दूसरे फिशरमैन के यहाँ पर काम ढूंढ ले। कहानी में आगे बताया गया है कि old man ने अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ लिया था। एक बड़ी सी फिश को पकड़ने के लिए वो सारे फिशरमैन को पीछे छोड़कर बहुत दूर सी में आगे निकल गए थे। एट्टी फिफ्थ डे के दिन old man ने एक बार फिर फिश को पकड़ने के लिए हुक फूड में लगाया था।
ये एक ट्रैप था फिश को कैच करने के लिए और वो इसमें सक्सेसफुल भी हुए। एक बड़ी 18 फीट की मार्लिन फिश old man के डाले गए हुक में फंस गई थी, पर मार्लिन फिश बड़ी होने की वजह से बहुत स्ट्रॉन्ग थी। old man बूढ़े होने की वजह से फिश का इतना वेट ऊपर नहीं खींच पा रहे थे और वो मार्लिन फिश को जाने भी नहीं दे सकते क्योंकि ये उनकी जंग थी। यहाँ उन्हें खुद को साबित करना था, खुद की भूख को मिटाना था। वहीं दूसरी ओर मार्लिन भी अपनी जान बचाने के लिए बोट पर पूरा जोर लगा रही थी। बच्चों, मार्लिन फिश मतलब ये एक बड़ी मछली है जो खारे पानी यानी कि सी में पाई जाती है। इसे गेम फिश भी कहा जाता है क्योंकि इसे पकड़ने के लिए मजबूत हुक लगता है और इसे पकड़ते वक्त स्पोर्ट का माहौल क्रिएट हो जाता है क्योंकि पकड़ने वालों को काफ़ी कसरत करनी पड़ती है। मार्लिन की जो जॉ होती है वो काफ़ी लंबी होती है और इसके पूरे बॉडी पर स्पार्कल टाइप शाइनिंग होती है। So the old man and the sea एक स्टोरी है old man की जो मार्लिन फिश को पकड़ने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे और फाइनली तीन दिन के लगातार स्ट्रगल के बाद old man मार्लिन को फाइनली पकड़ लेते हैं, पर वो बहुत बड़ी थी इसलिए old man उसे बोट के साइड में बांध देते हैं और अब वो मार्लिन को लेकर वापस अपने घर लौट रहे थे। वो रास्ते में सोच ही रहे थे कि उस फिश के उन्हें कितने पैसे मिलेंगे। इतने में ही मार्लिन के खून की स्मेल लेते हुए वहाँ शार्क का झुंड पहुंच जाता है। old man अपने भाले से उन्हें मारने की कोशिश करते हैं पर एक एक करके सारे शार्क्स मार्लिन को खा जाते हैं, रह जाता है तो सिर्फ उसका स्केलेटन। तो स्टोरी में शार्क और old man की बैटल को भी बताया गया है। तो ये सारी बातें हमें बताती है कि old man हार मानने वालों में से नहीं थे। नेक्स्ट पॉइंट है social and historical context. Context मतलब फैक्टर्स एंड सोशल कॉन्टेक्स्ट मतलब the point how someone react to something. That means क्या स्टोरी सोसाइटी को इन्फ्लुएंस कर पाई है, एंड हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट मतलब इसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो कौन से पास्ट इवेंट को कवर कर रही है एंड ऑल that. तो बच्चों, हेमिंग्वे की ये नॉवेल यूँ तो फिक्शनल है but it's based on some real events. तो हेमिंग्वे के खुद के साथ पास्ट में हुए थे, तो उन्होंने इस नॉवेल के ज़रिए अपने कुछ इन्फॉर्मेशन और नॉलेज भी शेयर किए हैं। हेमिंग्वे को फिशिंग का एक्सपीरियंस भी है in Cuban water and like the old man वो भी बेसबॉल के बहुत बड़े फ़ैन थे। उसके बाद हेमिंग्वे ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर इटाली में रेड क्रॉस के लिए काम भी किया था। रेड क्रॉस मतलब ये एक ऑर्गेनाइजेशन होता है जो सफ़र कर रहे लोगों को मेडिसिन या एम्बुलेंस प्रोवाइड करके उनकी मदद करता है। तो हेमिंग्वे जब रेड क्रॉस के लिए एम्बुलेंस चलाया करते थे तब वो इंजर्ड हो गए थे शार्पनेल से। बच्चों, शैपनल मतलब एक मिसाइल जैसा दिखने वाला गोला जिसके अंदर बुलेट्स भरी होती है और जब ये बॉम्ब फूटता है तो इसके अंदर की बुलेट्स या फ्रैगमेंट्स से कोई भी मर सकता है और इसके कारण 18 साल की उम्र में ही हेमिंग्वे को छः महीने के लिए हॉस्पिटलाइज किया गया था, जिसके चलते उन्हें कई सारे सर्जरीज करवानी पड़ी थी। इसलिए वो हमेशा एक ही चीज़ पर ज़्यादा जोर डालते रहते हैं कि हमें ज़रूरत है स्ट्रगल करते रहने की, हमें हार को या मौत को इतने जल्दी अपनाना नहीं चाहिए, हमें उसके खिलाफ लड़ना चाहिए। जब आप उस चीज़ का सामना करोगे तब आपकी विल पावर और टॉलरेंस आपको ये स्ट्रगल जीतने में मदद करेगी। और ये हेमिंग्वे के लाइफ का एक पास्ट इवेंट था जिससे उन्होंने अपने नॉवेल से जोड़ दिया ताकि वो old man के स्ट्रगल के ज़रिए सोशल एनवायरनमेंट पर अपना इम्पैक्ट डाल सके। इसी तरह old man भी स्टोरी में एंड में मौत के करीब थे, क्योंकि इस स्ट्रगल के दौरान उन्होंने भी अपने बॉडी पर कई चोटें खाई थी। अगर आप नॉवेल को पढ़ेंगे तो सारी बातें आपको डिटेल में पता चल जाएगी और आप ये जान जाएंगे कि कैसे इतना सफ़र करने के बावजूद भी old man उन शार्क के एक्शंस की वजह से हार गए थे। हार कर भी उन्होंने कितनों के दिल जीत लिए and he will live forever in the memories of the people of his village. Finally ये जो स्टोरी थी इसे हेमिंग्वे को काफ़ी अचीवमेंट मिली, because ये जो स्टोरी थी उनकी ज़िंदगी की वो उनके मौत के बाद भी जिंदा रही। नॉवेल को 1952 में पब्लिश किया गया, जब लोग दोनों वर्ल्ड वॉर के हो चुके नुकसान से बाहर आना चाहते थे। जब सफ़र कर रहे रीडर्स ने old man के टॉलरेंस और उसके विक्ट्री की स्टोरी को पढ़ा तब वो इस स्टोरी से खुद को कनेक्ट करने लगे, उन्हें दया आने लगी। वो old man के साथ अपने इमोशंस जोड़ पा रहे थे जिसने अपने बैड लक को गुड लक में चेंज किया। अगर सीधे बात करें तो लोग राइटर की राइटिंग से इन्फ्लुएंस हो गए थे। तो बात करते हैं हेमिंग्वे के नेक्स्ट पॉइंट राइटिंग स्टाइल की। तो राइटिंग स्टाइल में बताया गया है कि हेमिंग्वे ने जो लैंग्वेज यूज़ की है is simple, sweet and full of power. वो ज़्यादातर शॉर्ट में बात निपटाना पसंद करते थे। मतलब अगर आप उनके स्टोरीज को पढ़ते हो तो आपको एक बहुत लॉन्ग स्क्रिप्ट नहीं मिलेगी, वो शॉर्ट स्टोरीज लिखते थे और कहीं पर भी स्टोरी में वो बात को घुमाकर पेश नहीं करते थे, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड सेंटेंस लिखते थे। मतलब कि इतना सीधा और सरल कि बच्चे को भी समझ में आ जाएगा। हेमिंग्वे अपने वर्ड्स में एक्सट्रीम इकोनॉमी भी ऐड कर देते थे। इसका मतलब होता है कि वो बहुत ही कम शब्दों में अपने थॉट्स और आइडियाज़ को पब्लिकली एक्सप्रेस करते थे। उनकी राइटिंग में ही सिंप्लिसिटी झलकती थी और इस सिंप्लिसिटी में इतनी पावर थी कि कोई भी उनके लिखे गए स्टोरी को सच ही मानेगा। इस बात पर तो मैं भी बिलीव करती हूँ, क्योंकि जब मैंने old man and the sea story को पढ़ा तो इसमें मुझे इतनी सच्चाई नज़र आ रही थी कि मुझे लगा कि शायद ये स्टोरी रियल है और यही तो कमाल की बात होती है राइटर्स की। अब हेमिंग्वे की ये स्टोरी लोगों को बहुत प्रेरणा देती है, इसलिए रीडर्स उनके इस वर्क को बार-बार रीड करते हैं। जब भी वो इसे दोबारा पढ़ने आते हैं तो वो हर बार कुछ ना कुछ नया सीख कर जाते हैं।
अब लास्ट पॉइंट है माय थॉट्स। इसमें एक रीडर ने अपना ओपिनियन एक्सप्रेस किया है कि उसे old man and the sea book कैसी लगी। तो रीडर यहाँ पर कहता है कि कुछ सालों पहले उसने ये नॉवल पढ़ी थी, पर उस वक्त उसे कुछ भी समझ में नहीं आया और वो इस नॉवल से बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं हुआ। इंस्पाइट ऑफ दिस एक पावरफुल इमेज ने उस रीडर पर छाप छोड़ दी थी और वो इमेज थी ओल्ड मैन की, जिसने खुद को चुनौती देते हुए अपनी आखिरी स्ट्रेंथ तक मछली के कांटे को पकड़ कर रखा। रिसेंटली रीडर ने फिर से उसी बुक को रीड किया एंड दिस टाइम उसे बहुत ही सैड फील हुआ ओल्ड मैन कैरेक्टर की डरा देने वाली स्ट्रेंथ को जानकर, मैनोलिन का एनर्जेटिक और डेडिकेशन देखकर, और इन दोनों के बीच का रिलेशनशिप जो था वो काफ़ी हार्ट टचिंग था। और आगे रीडर कहता है कि हेमिंगवे ने जिस तरह से सी और पानी में पाए जाने वाले क्रिएचर को डिस्क्राइब किया है वो काफ़ी अमेजिंग है, जहां हमें ये समझ में आता है कि मार्लिन एक मुक्की जानवर किस तरह डेस्परेटली अपनी लाइफ को बचाने के लिए तीन दिनों तक जूझ रही थी। And it's hard to know, क्योंकि बुक पढ़ते वक्त रीडर के लिए ये मुश्किल हो जाता है कि वो अपनी सिंपैथी किसे दे, ओल्ड मैन को या फिर मार्लिन को, क्योंकि बैड लक तो दोनों का ही है। अगर मार्लिन हार जाती है तो वो मर जाएगी और अगर ओल्ड मैन हार जाता है तो वो खुद को हमेशा के लिए खो बैठेगा। लास्ट में रीडर ने कहा है कि जैसे जैसे हम नॉवेल को आगे पढ़ते हैं हमें ये पता चलता है कि ओल्ड मैन एंड मार्लिन दोनों भी कैरेक्टर सेम ही है, दोनों भी परफेक्ट बनना चाहते हैं, दोनों भी ब्रेवरी का एग्जाम्पल है और यही जिद दोनों को एक दूसरे से सेपरेट नहीं होने देती है और इसी रीज़न के वजह से वो एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। And overall this book shows us the brave struggle against destruction. तो इसी के साथ चैप्टर का एक्सप्लेनेशन यहीं पर फिनिश होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें and for more updates join करें हमारा Telegram group जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है।